आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी कॉफी की रेसिपी जी हां आज की रेसिपी है गुड की चाय यानि की जागरी कॉफी इसे बनाना आसान है और इसका टेस्ट तो मत ही पूछिए आप इस कॉफी को एक बास जरू ट्राइ करें आपको यह बहुत जादा आएगी तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं इसके लिए इंग्रीडियंट्स तो यहां पर हमने इंग्रीडियंट्स में लिया है एक चमच कॉफी एक चमच गुड और यह एक कप दूद आप डाल दे यह एक कप दूद और इसे आप धीमी आज पे उबलने के लिए कॉफी क्योंकि मुझे स्ट्रॉंग कॉफी पसंदे इसलिए मैंने यह कॉंबिनेशन इस्तिमाल किया अगर आपको थोड़ी लाइट कॉफी पसंदे तो आप थोड़ा सा कॉफी पाउडर कम कर दे और थोड़ा से जादा गुड डाले अब इसमें हम डाल देंगे यह दो मिनिट तक स्टर किया है तो इसे देखे यह इस तरह का दिखता है यह देखे इसे दो मिनिट से मैं इसे फिंट रही हूँ तो यह देखे इसका रंग इस तरह से आएगा कॉफी का कलर तो अच्छा है मैं इसे तीन मिनिट और फिंट हूँगी ताकि इसमें जादा जाग और यह ज्यादा फोमी बने अगर आपको ज्यादा फोम बेस्ट कॉफी पसंद है तो आप इसे लगभग 10 से 15 मिनिट तक अच्छी तरह से फेंट लें ये देखे इस बीच दूद भी गरम हो चुका है तो इसमें एक अच्छा सा उबाल दे के हम गयास को बंद कर लेते हैं तो यहां पर देखें ये जो कॉफी है इसे मैंने 5 मिनिट तक कंटीनिवसली फेंटा हुआ है इसके बाद इसका कलर ऐसे आया है अब इसमें हम डाल देंगे दूद ये करम दूद हम इसमें डाल रहे हैं आप देख सकते हैं कॉफी का कलर कितना अच्छा दिख रहा है क्योंक कोफी यानि कि जैगरी कोफी तो देखा आपने कि कितना आसान है ये कोफी बनाना इसे आप सुबह पी सकते हैं आप चाहे तो आप इसे बिस्किट्स या फेस्टास के साथ शाम को भी ले सकते हैं तो अगर आज आपको ये रिस्पी पसंद आई है तो प्लीज मेरे वीडिय को लाइक और शेयर ज़रूर करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बेल आइकन पे आप ज़रूर क्लिक करें इससे मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी मेरी चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत धन्याइगी